उनका करियर अब तक का रहा है। आ, मैं इसको ये भी नहीं कहूँगा कि बहुत छोटा रहा है। 2014 से 2023 का ये जो सफ़र है, इस सफ़र में उन्होंने अपने निशान, जहाँ भी उन्होंने काम किया है उस पर उन्होंने अपने निशान छोड़े हैं। और सबसे अच्छी बात जो उनकी पर्सनैलिटी में मैं देखता हूँ कि वो एक ठहरे हुए व्यक्ति हैं अपने भीतर। ऐसा लगता है कि स्पिरिचुअलिटी या मेडिटेशन के या कंसंट्रेशन के स्टूडेंट हैं वो, और उसके साथ ही एक आत्मविश्वास से चमकती उनकी आंखें बताती हैं कि धैर्य, संतुलन और उम्मीद, इन तीनों का वो एक बहुत ही one of the finest combination भी है। ये निश्चित तौर पर उनके परिवार से उनको ये विरासत में मिला होगा और ख़ुद उनकी अपब्रिंगिंग का ये हिस्सा होगा। 2014 बैच के वो भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी हैं। भोपाल में वो महत्वपूर्ण दायित्व डीसीपी के तौर पर निभाते रहे। इसके पहले भोपाल दक्षिण से भी वो एक वरिष्ठ दायित्व के साथ जुड़े। तो साई कृष्ण थोटा आज हमारे साथ हैं। सर, बहुत स्वागत करता हूं आपका।
जी, थैंक यू.
आ, मैं आपके करियर पे निगाह डाल रहा था तो पापा भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के एक बहुत ही इमिनेंट साइंटिस्ट के तौर पर जुड़े रहे। आप भी बॉम्बे आईआईटी से आपने भी एजुकेशन ली। पीछे जब आप देखते हैं, बॉम्बे एक कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, वो आपको बहुत अलग तरीके से तैयार करता है वो शहर, और इसीलिए आपका प्रोनाउंसिएशन भी मुझे लगता है आप चार पांच भाषाएं बोल लेते होंगे।
जी। हाँ, मैं चार भाषाएं बोल लेता हूँ,
जी, इसमें मराठी भी अच्छी। जी, वाह।
मराठी, हिंदी, तेलुगु और इंग्लिश।
तो कैसे याद करते हैं आप बॉम्बे की अपनी उन यादों को, मुंबई की, जब एक सपना भी आपके मन में पल रहा था कि मुझे कैसे आगे बढ़ना है, आईआईटी आप गए तो रिसर्च फेलो के तौर पर भी आगे जाने का, कैसे आप याद करते हैं तेरह चौदह साल के साई कृष्ण?
हम्म। जर्नी काफ़ी इंटरेस्टिंग रही, क्योंकि जैसे पापा भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर में काम करते थे और सारा एजुकेशन वहीं पे हुआ सेंट्रल स्कूल्स में।
हम्म। हम्म।
और उसके बाद मैंने जेई क्लियर किया और आ, कभी ये नहीं सोचा था कि मैं यूपीएससी करूँगा।
हम्म।
वो तो जब मैंने जॉब करना शुरू किया दो तीन साल के बाद, तब मुझे लगा कि कॉरपोरेट एक तरह का काम है, लेकिन इससे हटकर भी कुछ किया जा सकता है और आ, दूसरे तरह हैं जिनसे सोसाइटी और कंट्री के लिए कंट्रीब्यूट किया जा सकता है। और उसके बाद जो है मैंने यूपीएससी के प्रिपरेशन के बारे में सोचा। बाकी जब तक बचपन में हम क्योंकि बहुत ही प्रोटेक्टेड बार्क के कैंपस में रहते थे, तो हमारा इंटरेक्शन भी कलेक्टर एसपी से कभी होता नहीं था, हमको पता ही नहीं होता था कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और पुलिस एग्जैक्टली क्या है। तो वहाँ से यूपीएससी क्लियर करके यहाँ पे आना काफ़ी डिस्टिंक्ट जर्नी है।
कैसे ये बीज जिसको मैं कहूँगा कि ये इसका आपके मन में कैसे जर्मिनेशन हुआ, अंकुरण इसका कैसे हुआ, क्या कारण बना कि बाक, जैसा आपने बताया कि भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के एक प्रोटेक्टेड एनवायरनमेंट के बीच में कोई एक्सपोजर भी नहीं था, आपने खुद ही बताया हमें, कहाँ से ये जर्मिनेशन इस सीड का हुआ कि मुझे अखिल भारतीय सेवा में जाना है?
तो ये जर्मिनेशन तो तब हुआ जब मैंने जॉब करना शुरू किया। मैं मैकिन्जी एंड कंपनी, एक multinational strategic and management consulting company है, वो मेरा फर्स्ट जॉब था आईआईटी बॉम्बे से, और वहाँ पे मैंने ढाई साल काम किया।
बहुत ही leading company,
और तभी क्योंकि मैंने काफ़ी कॉरपोरेट्स के साथ इंटरेक्ट कर लिया था, जी बॉम्बे में ही था, तब मुझे ऐसा लगा कि कहीं ना कहीं कॉरपोरेट में आप कर सकते हो, बट अल्टीमेटली आप किसी एक रिच पर्सन को और रिच कर रहे हो, उसमें देश को जो आपके कंट्रीब्यूशन है उसका योगदान डायरेक्टली नहीं जाता है।
आप मुंबई में ही थे। हाँ।
हालांकि क्या मतलब कंपनीज और मार्केट भी काफ़ी कंट्रीब्यूट करती हैं, बट वो कंट्रीब्यूशन डायरेक्ट नहीं है। और मैं चाहता था कि आ, बिल्कुल लोगों से जुड़कर काम करें और ऐसे जगह काम करें जहाँ पे आप जो दिन ब दिन काम कर रहे हो उसका इम्पैक्ट भी आपको नज़र आता हो। यूजुअली कॉरपोरेट में काम करने में ऐसा होता है कि कई बार आपको समझ में नहीं आता कि आप जो काम कर रहे हैं उसका सोसाइटी पर एग्जैक्टली इम्पैक्ट कैसे पड़ रहा है। तो उसी के चलते आ, मैंने ये डिसाइड किया कि अभी कॉरपोरेट से, क्योंकि यंग थे और काफ़ी कुछ करने का जज्बा था और समय भी था, तो तब मैंने सोचा कि अभी क्यों ना आईआईटी हो चुका है, जॉब भी अच्छी कर ली है, कुछ और यूनिक करने का प्रयास किया जाए।
आपने दो बड़ी दिलचस्प बातें कही। एक आपने कहा कि आपने ये अनुभव किया कि कॉरपोरेट को और रिच कर रहे हैं। दूसरा आपने ये भी कहा कि आ, सोसाइटी के लिए कुछ करने का जज्बा था, और जब आप कॉरपोरेट के साथ काम करते हैं तो आप बहुत सारी चीज़ें ऐसी देखते हैं जिनका जिक्र हम यहाँ नहीं करते हैं, लेकिन हम सब जानते हैं कि वो एक अलग किस्म का एक कारोबार है।
जी। जी।
तो ये विचार क्या आपके पेरेंट्स से आपके मन में आया, या आप, क्योंकि बॉम्बे एक ऐसी सिटी है कि जो सिटी ऑफ जॉय है, जहां आप लुत्फ उठाइए ज़िंदगी का, पाँच दिन जम के काम करिए, सैटरडे आप जाइए, देर रात पार्टी कीजिए, ऐसे में ये विचार कि देश के लिए जाना है, कॉरपोरेट को और क्यों रिच करना है?
जी। जी। जी।
जी।
नहीं, तो ये तभी से लगता था, जैसे आईआईटी भी अगर आप देखेंगे तो हम फीस भरते ज़रूर हैं, लेकिन जो सारा इंफ्रास्ट्रक्चर है उसमें गवर्नमेंट का कंट्रीब्यूशन काफ़ी ज़्यादा होता है। तो हमारी जो भी अच्छी पढ़ाई हो पाती है वो गवर्नमेंट या टैक्स पेयर्स के कारण ही होती है।
जी।
और उसके बाद भी जैसे कि कॉरपोरेट में हम देखते हैं तो वहाँ पर जैसा मैंने कहा कि you end up making rich people more richer अपने काम से, तो उसमें कहीं ना कहीं एक हमेशा ये कॉन्ट्रडिक्शन सी फील होती थी कि अगर आपने गवर्नमेंट के आ, पैसों से या फिर गवर्नमेंट के कंट्रीब्यूशन से आपने इतना किया है तो आप किस तरीके से सहयोग कर सकते हैं। और इसी के कारण जो है मैं प्रोपेल होकर मैंने सोचा कि यूपीएससी का एग्ज़ाम दे दूँ।
इस दौरान जब आपका ये फैसला था, दुनिया की एक लीडिंग कंपनी में आपने काम किया, बाद में आपने Jabong dot com
जी, तो मैकेंजी के कुछ मेरे कॉलीग्स थे जो जबोंग के को फाउंडर्स भी बने, तो उन्होंने जबोंग को फाउंड किया और उसके बाद जो उसका ऑनलाइन मार्केटिंग प्रैक्टिस है वो जब सेटअप हो रहा था तब मैं उसका पार्ट था। जो online marketing,
and it's the first of its kind in the country probably.
हाँ वो फर्स्ट ऑफ, हाँ उस समय मतलब 2011-12 में ऑनलाइन मार्केटिंग और जो Facebook और ये सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन ये हम लोग देखते हैं, ये उस समय शुरू हो रहा था इंडिया में और उसी समय मैं इस चीज़ का पार्ट था।
किसी ने ये सलाह दी उस दौरान, सो कॉल्ड बहुत समझदार व्यक्ति ने, कि क्या कर रहे हो, यहाँ पैसा है, यहाँ इतना पैसा है कि कोई इमेजिन नहीं कर सकता है, इतना ग्लैमर है, वहाँ मुंबई खरीद सकते हो, अगर मैं फिल्मी जुबान में बोलूँ तो मुंबई का किंग हो सकते हो, लेकिन क्यों ऐसे सुझाव आए थे आपके सामने?
जी। जी। बिल्कुल। बिल्कुल आए थे। जैसे जो मैकेंजी कंपनी है उससे जो लोग निकलते हैं वो यूजुअली प्राइवेट इक्विटी या इन्वेस्टमेंट बैंक्स में काम करते हैं और उसके बाद जो वर्ल्ड की लीडिंग एमबीए स्कूल्स हैं, स्टैनफोर्ड हो गई, हार्वर्ड हो गया, या फिर ऐसे कई अन्य टॉप लीडिंग बिजनेस स्कूल्स हैं, वहाँ जाके एमबीए करने के बाद वो काफ़ी अच्छे पोजीशंस पे या फिर अपने फर्म स्टार्ट करते हैं या काफ़ी लीडिंग पोजीशंस पे काम करते हैं। मेरे काफ़ी सारे दोस्त काफ़ी बड़ी इंटरनेशनल कंपनीज में वाइस प्रेसिडेंट्स हैं और आ, कुछ तो अभी सीईओ भी बन चुके हैं। तो ये डेफिनेटली था। और कई बार अभी भी मुझे कभी-कभी लगता है कि कहीं मैंने कोई मतलब <clears throat> कब जब आ, कुछ सिचुएशंस आते हैं तो ये विचार आता है कि क्या कॉर्पोरेट ठीक था, बट हमेशा ये विचार आने के बाद जब मैं फिर अपने काम पे लग जाता हूँ तो ये आश्वासन स्वतः ही मिल जाता है देख कर कि नहीं, दिस इज़ बेटर.
बिल्कुल सर, मैं मैं आपको प्रणाम करता हूँ और न सिर्फ Madhya Pradesh बल्कि देशवासियों की तरफ से आपसे कहता हूँ कि आप ही वो उम्मीद हैं, आप जैसे पर्सनैलिटीज़ जो हमें ये बताते हैं कि उनको धन का मोह भी नहीं रोक सकता है, उन्हें ग्लैमर का मोह भी नहीं रोक सकता है, वो अपने टैलेंट का ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन नेशन इंटरेस्ट में करना चाहते हैं, क्योंकि ये हम सब जानते हैं कि ये रास्ता फुल ऑफ चैलेंजेस है, हर तरह के ऑल सॉर्ट्स ऑफ चैलेंज है यहाँ पर, लेकिन कमाल है आपको, हैट्स ऑफ। आपने जब ये रास्ता चुना, यहाँ सिलेक्शन हुआ और जब वर्दी पहनी, जिस जितने खूबसूरत आप इस समय लग रहे हैं इस वर्दी में, जब आपने पहली बार हैदराबाद से ट्रेनिंग के बाद अपने को वर्दी में देखा, एक शानदार अनुभूति।
जी। बिल्कुल, बहुत ही शानदार अनुभूति। आई थिंक वो हर एक जो प्रोबेशनर नेशनल पुलिस एकेडमी में जाता है वो जब पहले दिन वर्दी पहनता है तो वो सबसे बड़ा हाईलाइट होता है उसके लाइफ का। तो बिल्कुल मतलब बहुत ही गर्व की अनुभूति होती है और ऐसा लगता है कि आप जो है कुछ लार्जर पर्पस के लिए अग्रसर हुए हो।
हम्म, बिल्कुल आपने ठीक कहा। आ, मैं कुछ उन सवालों की तरफ आता हूँ जो युवा हमारे दर्शक जो इस कार्यक्रम को देखते हैं बहुत रुचि से, वो जानना चाहते हैं।
जी।
आपने ज़ाहिर तौर पर आपकी पढ़ाई लिखाई शुरू से बहुत अच्छी रही होगी, आप एक बहुत ही अच्छे स्टूडेंट रहे होंगे, लेकिन एक अच्छा स्टूडेंट एक डिसिप्लिन से बनता है।
जी।
वो डिसिप्लिन उस पर थोपा नहीं जाता, इम्पोज नहीं किया जाता, वो खुद उसको लेकर चलता है, उसको एंजॉय करता है उस डिसिप्लिन को। थोड़ा सा अपनी इस जर्नी के बारे में बताइए कि आईआईटी मुंबई वो भी पास करना आसान नहीं है, अखिल भारतीय सेवा, आप एक स्टूडेंट के तौर पे कितनी देर पढ़ते थे, कैसे ईज आउट करते थे, मनोरंजन के लिए कब समय निकालते थे, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स के आकर्षण से कैसे बचते थे?
अ, तो यूपीएससी के प्रिपरेशन के बारे में बता दूं तो मैंने अपने आप को बहुत ज़्यादा कभी शेड्यूल से बांधे नहीं रखा। मेरा ये रहता था कि हमें आत्मविश्वास होना चाहिए कि जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो हमारी समझ में आ रहा है। आई थिंक हम स्वयं खुद के बेस्ट जज और कॉन्शियस कीपर रहते हैं। हमारी अंतरात्मा या हमको अंदर से पता होता है कि हम जो कर रहे हैं वो सही है या नहीं है। तो उस आवाज़ को सुनकर जो है आप कई चीज़ें डिसाइड कर सकते हो। मैंने भी वही किया। जब मेरा पढ़ने का मन करता था और जब अंदर से समझ में आती थी कि आपने जो है पढ़ाई ठीक से नहीं किया, आपको और मेहनत करने की आवश्यकता है, तो <clears throat> उस समय तक मेहनत करता था। किंतु कई बार ऐसा भी लगता था कि अब ज़्यादा हो गया है, अब कुछ आराम करने की आवश्यकता है, कोई मूवी देखने की आवश्यकता है, दोस्तों से मिलने की आवश्यकता है। तो मैंने कभी अपने आप को उसके उससे वंचित भी नहीं रखा और बांध कर नहीं रखा। दिल्ली में ही प्रिपरेशन करते समय <clears throat> मैं पढ़ाई करने के साथ साथ रेगुलरली अपने दोस्तों से मिलता रहता था, कुछ जो एक्स्ट्रा करिकुलर थोड़ा बहुत है वो भी करता रहता था। किंतु ये हमेशा क्लियर रहता था और ये हमेशा पता रहता था कि मैं कहाँ पर स्टैंड करता हूँ। कभी अपने आप को ज़रूरत से ज़्यादा आंकना या ज़रूरत से कम आंक कर बुरा महसूस करना, इससे बचते रहें, अपना स्वयं अपने आकलन खुद से ठीक से करते रहें। तो मेरे ख्याल से अगर आप अपने आप को झूठ नहीं बोल रहे हो तो आप जो चाहिए वो कर सकते हो।
बहुत ही स्पिरिचुअल आपने एक मैसेज हमको दिया। आपकी हिंदी में सुन रहा था, बहुत ही प्रवाहमयी है। आ, मैं भी एक थोड़ा हिंदी का आम बोलचाल की भाषा से अलग शब्द बोल रहा हूँ। प्रवाह का मतलब है कि एक झरने की तरह बहती है आपकी हिंदी, आंकना, आकलन, और कई बार तो नहीं, चार पांच बार मैंने शब्द सुना किंतु।
अच्छा।
आ, ये क्या मुंबई से ही आपके पास था या Madhya Pradesh का योगदान है?
बिल्कुल नहीं, इसमें बिल्कुल ही Madhya Pradesh का योगदान है।
कमाल है। <laughs>
मेरी हिंदी जो इतनी सुधरी है उसका मैं पूरा श्रेय जो है Madhya Pradesh की भूमि को दूंगा।
जी जी जी, नहीं तो Madhya Pradesh को भी प्रणाम है कि जिसने आपकी हिंदी को इस लेवल पर की, किंतु एक ऐसा शब्द है जो हिंदी का, जिसको हम कहते हैं कि बहुत ही हिंदी में डूबा हुआ जो व्यक्ति होता है वही इस शब्द का प्रयोग करता है। बल्कि वन कैन से कि जो जिसका लिटरेरी बैकग्राउंड हो, जो साहित्य को समझता हो, तो वो Madhya Pradesh की, मतलब मुझे लगता है आपकी बड़ी फाइन नोटिंग होती होगी हिंदी में।
नहीं, मैं सच बोलूँ तो मैं अभी भी सीख रहा हूँ कि मैं हिंदी में अच्छी नोटिंग कैसे करूँ। कई बार मैं अपने जो सबॉर्डिनेट्स हैं उन्हीं से पूछ लेता हूँ कि कहीं देख लो कि इसमें मैंने कुछ गलत तो ग्रामेटिकल एरर तो नहीं कर दिया है।
<laughs> जी जी।
तो वो तो अभी भी होता रहता है, बट हाँ, हिंदी काफ़ी सिग्निफिकेंटली इम्प्रूव हुई है।
जब हम एक ऐसे बैकग्राउंड से आते हैं जहां शुरुआत कॉरपोरेट कल्चर से हुई हो और फिर बाद में एक ऐसी ऐसे स्टार्टअप से शुरू हुई हो जो भारत में अपनी तरह का पहला स्टार्टअप हो, और उसके बाद आप एक ऐसी दुनिया में आते हैं जहां अपराध है, जहां इन्वेस्टिगेशंस हैं, जहां लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के चैलेंजेस हैं, तो बहुत शुरू में क्या ये अनुभव आपके लिए काफ़ी चैलेंजिंग रहा अखिल भारतीय पुलिस सेवा में आने का?
जी। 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 बहुत ज़्यादा। मतलब पहले मैं एक सिविलियन की तरह पुलिस को देखता था और पुलिस के काम को देखता था, और मैं जानता हूँ कि हर ज, हर जन जो पुलिस को बाहर की तरफ से देखता है उसको कई सारी चीज़ें, कमियाँ समझ में आती हैं, और हालांकि कमियाँ हैं, लेकिन जब आप उस सिस्टम का पार्ट होते हो तो आप एक अलग दृष्टि से पुलिस को देखते हो, अलग दृष्टि से सोसाइटी को देखते हो।
हम्म।
तो वो दृष्टि मेरे ख्याल से उन्हीं लोगों में होगी जो पुलिस में है या फिर पुलिस से बहुत क्लोजली जुड़े हुए हैं। ये ऐसी संस्था है जो मेरे ख्याल से शासकीय विभागों में सबसे ज़्यादा काम करने वाली संस्था है।
निश्चित निश्चित।
इंडिया में जो पुलिस है, वैसे एक पुलिस टू पॉपुलेशन रेशियो कहा जाता है, जो one is to hundred, hundred and ten usually benchmark माना जाता है। इंडिया में कई जगहों पे वो इसके टेन टाइम्स है। मतलब इंडिया में जो पुलिस वाला है वो वर्ल्ड के एवरेज से पाँच या छः गुना काम करता है, क्योंकि पॉपुलेशन इतना है। इसके बावजूद हमारी डेमोक्रेसी स्टेबल है। इसके बावजूद India is not the worst criminal मतलब क्राइम इन्फेस्टेड कंट्री। कई सारे डेवलप्ड कंट्रीज़ है जो इंडिया से काफ़ी ज़्यादा क्राइम रखते हैं। तो उस सेंस में uh, कई सारी चीज़ें हैं जो हम लोग अप्रिशिएट कर सकते हैं। हालांकि ये मानना भी सही है कि कई सारे एरियाज़ है जिसमें हम लोग पुलिस को इम्प्रूव करने की आवश्यकता है, लेकिन मुझे लगता है जितने कम कंस्ट्रेंट्स में, जितने कम बजट में कोई डिपार्टमेंट यदि काम करता है तो आई थिंक पुलिस विभाग उसमें फर्स्ट होगा। हमारे 95 परसेंट से ज़्यादा या लगभग उसी 90 टू 95 परसेंट हमारा जो बजट है वो सैलरीज़ है। ऐसा कोई विभाग नहीं होगा जिसमें इतना ज़्यादा पैसा जो है जो सैलरीज में जाता है और जो बाकी जो है वो ऐसा है।
बिल्कुल ठीक बात, वेरी ट्रू। हाँ, पैसा जी,
तो मतलब बहुत ही यूनिक डिपार्टमेंट है और ये कम्प्लीटली ये हम लोगों का बना हुआ है और ये लोगों को ही सर्व करता है।
बहुत यूनिक,
तो आई थिंक इंसान को या फिर लोगों को जानने का मौका इस सर्विस से अच्छा आई डोंट थिंक कोई सर्विस होगा जो दे पाता है।
बिल्कुल आपने सही कहा। और हम जर्नलिस्ट का भी मैं बेहिचक कह सकता हूँ कि सबसे ज़्यादा एक्सपोजर जो होता है जिस डिपार्टमेंट को लेकर, वो पुलिस डिपार्टमेंट है। और आप लोगों की एक चीज़ हमें बहुत अपील करती है कि एक थाना हो या एक डीसीपी का ऑफिस हो, आपका जो टीम वर्क है एक अर्दली भी अपने साहब के लिए पूरी जान लगाने के लिए तैयार रहता है और छोटे बड़े सबके बीच में जो एक एक मैं देखता हूँ तमाम अगेंस्ट ऑल ओड्स, जो तमाम चुनौतियों के बीच में आप जिस परिवार की तरह साथ रहते हैं, ये अल्टीमेट है सर।
जी। बिल्कुल, ये ही हमारा स्ट्रेंथ है। आई थिंक टीम वर्क के बिना पुलिस कुछ नहीं है।
कुछ नहीं है। और मध्य प्रदेश पुलिस को हेड्स ऑफ है कि जो एक बॉबी जैसी इमेज भी रखती है। एक्सेप्शन हर जगह हैं, हर प्रोफेशन में है, लेकिन मध्य प्रदेश की पुलिस का एक बड़ा प्यारा और चमकता हुआ फेस है जिसके लिए मैं हर छोटे बड़े कर्मचारी और अधिकारी को उसके लिए हमेशा याद रखता हूँ। एक और बड़ा अहम पड़ाव रहता है ज़िंदगी का जब आप शादी नाम की संस्था में प्रवेश करते हैं। आप इससे गुजरे अभी या?
नहीं, मेरी शादी हो चुकी है अभी कुछ समय पहले ही।
जी। अच्छा, तो ये वो भी क्या सेवा में है या?
जी। जी, वो Indian revenue services income tax में है।
जी।
अभी उनकी पदस्थापना कुछ दिनों पहले ही भोपाल में हुई है, लगभग एक महीना पहले।
एक महीने पहले ही। तो ये आ, क्या एक arrange arrangement sort of marriage रही या ये कुछ आप लोग पहले से एक दूसरे को जानते थे?
ये हम लोग पहले ट्रेनिंग में मिले थे, उसके बाद अभी जो है हमारी शादी हुई है।
जी जी जी। आपसे बात करके ये मैं ज़रूर समझ रहा हूँ कि आप अपने जीवन के निजी पहलुओं पर बात करना बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करते हैं और ये हर व्यक्ति का अधिकार है, बिल्कुल सही बात है।
नहीं, वो तो जी।
आ, मैं भी शायद कुछ ऐसा हो सकता हूँ, लेकिन जो आपकी जीवन संगिनी है, कई बार मैंने देखा है कि एक बड़ा आइडियल कॉन्ट्रडिक्शन होता है और जो मैरिज के लिए बड़ा ही उसको सप्लीमेंट करता है, क्या वो खामोश रहती हैं, चुप रहती हैं, या वो आपकी तुलना में ज़्यादा बोलती हैं?
जी। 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 <laughs> नहीं, आई थिंक वो भी सफिशिएंटली बोल लेती हैं। आई थिंक मुझसे ज़्यादा ही बोलती हैं।
अच्छा, आपसे ज़्यादा बोल लेती हैं।
जी। बिल्कुल।
चलिए, आगे आप किस तरह से देखते हैं जो सेवा है अभी करीब करीब ये नौ दस साल जो आपके रहे हैं, इनमें बहुत सारी चीज़ें आपने देखी हैं, अलग अलग चुनौतियों का सामना भी किया है, तो आ, किस तरह से आप आगे के जीवन को देखते हैं और इस जर्नी में जो लगभग लगभग एक डिकेड की जर्नी है, कोई ऐसा कोई बहुत दिलचस्प अनुभव हो तो वो भी अगर आप बांटना चाहें हमारे साथ।
जी। जी। आ, <clears throat> ये जो लास्ट कुछ साल रहे हैं बहुत ही उथल पुथल वाले रहे हैं और बहुत ही सीखने वाले रहे हैं।
हम्म। कोरोना भी था जी।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आई थिंक इसमें मेरा सबसे बड़ा लर्निंग यही रहा है कि पुलिस में जो हमारे कर्मचारी हैं बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं और इसमें अलग अलग लेवल पर मैंने लोगों को अपने कंस्ट्रेंट्स और कैपेसिटी से कई गुना बढ़कर काम करते हुए देखा है।
हम्म।
और मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंस्पिरेशन का स्रोत कोई बाहर का व्यक्ति नहीं, कई बार हमारे खुद के कर्मचारी होते हैं, कई कांस्टेबल हैं, कई सब इंस्पेक्टर्स हैं, कई इंस्पेक्टर्स हैं, कुछ सीनियर ऑफिसर्स भी हैं जो एक्चुअली हमें इंस्पायर करते हैं। तो जो इस सर्विस में मैंने सीखा है वही है कि एक सिंपल सा व्यक्ति जो बहादुर है, जो जिसकी इंटेग्रिटी अच्छी है, जो जानता है कि वो सही काम कर रहा है, वो अकेला जो व्यक्ति है वो कई व्यक्तियों के बराबर है। हमारे पास आ, हर सिस्टम में यही होता है कि आ, कुछ लोग होते हैं, there are a few good man जिनके ऊपर पूरे इंस्टीट्यूशंस संभलते हैं और जो एक्चुअली लीड करते हैं या जिनके कंधों के ऊपर वो स्वयं ही भार लेकर चलते हैं और कई लोग उनके साथ चलते हैं। तो ऐसे पुलिस में काफ़ी लोग हैं और पुलिस में मैंने देखा है कि कई लोगों में जज्बा भी है इसको आगे बढ़कर करने का किसी अन्य इंस्टीट्यूशन से अधिक। तो ये अपने अंदर बनाए रखना throughout thirty forty years of service जो भी है, ये मैंने देखा है कई हमारे कर्मचारियों में और यही मेरी सबसे बड़ी सीख रही है कि कैसे हर एक सिचुएशंस में आप जो है अपने आप को संभाल रखें, पॉजिटिव रहें। आप ये देखें कि आप जो कर रहे हैं उससे आपके इर्द गिर्द जितने लोग हैं उन पर काफ़ी असर पड़ रहा है और इन सबको लेकर आप कैसे एक अच्छा सिस्टम बना सकते हैं, कैसे इस सोसाइटी के लिए फंक्शनल साबित हो सकते हैं।
बहुत मज़ा आया सर आपसे बात करके, और मुझे लगता है कि बहुत कुछ आगे के करियर में जो सामने आएगा वो भी बहुत दिलचस्प होगा और मैं ढेर सारी बेस्ट विशेज़ और शुभकामनाएं आपको देता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। ये थे साई कृष्ण थोटा जो 2014 बैच के आईपीएस हैं, मध्यप्रदेश काडर के। अफसरनामा में इतना ही। अगली बार एक और अफसर के साथ आपसे मुलाकात करेंगे। नमस्कार।
My Highness says, when you want to ride, don't ride to escape life.